दूसरे रेलमी X3 जब से लांच हुआ है तब से मतलब मार्केट के अंदर थोड़ा सा डिस्टरवेंस आ गया रीजन वहीं कि एक 25,000 तक आपको अपर मिड रेंज फोन अगर आपको लेना हो रायता काफी हद तक अब फैलने वाला है क्योंकि रेलमी X3 और Samsung A51 का काफी तरणी टकर है स्पेसिफिकेशन के हिसाब से तो फॉटरवर्ड से इस वीडियो को दूनों को स्टाप करते हैं दूसरे यह दोनों जो फोन है मतलब आपका अपर मिड रेंज की काटेगरी या फिर आप कह सकते हैं कि लोर एंड फ्लैक्शिप किलर वाले फोन की काटेगरी के अंदर आते हैं क्योंकि 25,000 तक अगर आप पैसा खर्च करते हैं तो आप एक्सपेक करते हैं कि बहुत अगरे डिस्प्ले बहुत अच्छा कैमरा सेट अप और काफी हद तक मतलब परफोर्मेंस के अंदर आपको लैग वगरा देखने को आपको नहीं चाहिए तो यहाँ पर हम Realme X3 और Realme Samsung A51 को अगर हम कंपार करते हैं सबसे पहले हम लुक्स की बात करते हैं तो यहाँ पर परसले अगर आप देखते हैं Samsung के अंदर आपको एक front के अंदर, center के अंदर एक बहुत ही प्यारा सब punch hole display देखने को मिलता है और screen भी बहुत ही vibrant और बहुत ही अच्छे colors निकाल के आपको देती है हलागि यहाँ पर back के अंदर और front के अंदर आपको Corning Gorilla Glass की production देखने को मिलेगी लेकिन back के अंदर आपको एक plastic bag देखने को मिलेगा और साथ में जो आपका frame दिया है वो भी plastic bag है तो वहाँ आपको थोड़ा साथ cheap feel हो सकता है लेकिन वहीं आप Realme X-ray की बात करते हैं हलागि उसे पहला अगर मैं बात करूँ यार यह plastic देनी के बाद भी आपको ऐसा feel नहीं होगा कि आपको एकदम cheap device उस करें थोड़ा साथ आपको premiumness feel होगी लेकिन Realme X-ray के अंदर आपको back and glass है साथ में Corning Gorilla Glass 5K production है तो यह वो अपने हाफ में एक premium चीज है हालागि यह आप fingerprint की बात करता हूँ तो यहाँ पे आपको एक IPS LCD पैनल देखने को मिलेगा और Samsung के अंदर एक AMOLED पैनल है जिसको वो कहते है Infinity O display तो यह बहुत बड़ा फरक है और क्योंकि यह LCD है वो AMOLED है और बाकी अगर मैं बात करता हूँ यहाँ पे front के अंदर आपको dual punch हो left side में cut out देखने को मिलेगा देखने में वो वाला phone चोटे से dot कर सा थोड़ा सा premium लगता है और हला कि basically यह design वाला मामने तो काफी हथ तक है subjective होता है वैसे और सबसे तरी चीज़ आपको यहाँ पे फरक देखने को मिलेगा वो है 120Hz की एकदम buttery smooth display देखने को मिलेगे Realme X3 के अंदर और Samsung के अंदर वही आपका traditional 60Hz वाले display और अगर मैं weight की बात करता हूं तो यार Realme वाला phone 202 gram का काफी भारी है वहीं अगर मैं Samsung की बात करता हूं तो वो पड़ेगा आपको 172 grams जो की काफी हथ तक average weight है तो थोड़ा भारी है Realme वाला तो यहाँ अगर मैं display की बात करता हूं यलमी गंदर आपको IPS LCD पैनल देखने को मिलेगा जैसे कि मैं आपको बताया 20s to 9 का aspect ratio देखने को मिलेगा साथ ही आपको 120Hz का पैनल रहेगा 399 का pixel density आपको देखने को मिलेगा जो की मतलब above average है वहीं अगर मैं Samsung की बात करता हूं तो Super AMOLED स्क्रीन देखने को मिलेगी साथ में 6.5 इंचिस की स्क्रीन और 87.4% का आपको screen to body ratio और वहां रेल्मे में था 84.7 तो यहां थोड़ा सा ज़ादा है और 20s to 9 का aspect ratio यहां पे भी है और आपको 405 ppi pixel density देखने को मिलेगी 60Hz का पैनल है तो थोड़ा सा यह एक थोड़ा सा back end है Samsung के लिए दूसर इन सारी चीज़ों के बाद अगर हम बात करते हैं प्रोसेसर की जो कि एक main role अदा करता है आप किसी भी phone को अगर आप buy करते हैं तो वहीं अगर मैं रेल्मे X3 की बात करता हूं तो Snapdragon 855 Plus दिखने को मिलता है जो कि आज की डिट के अंदर Snapdragon का second best processor है processing के हिसाब से और यह 7 nanometer की technology को based है और यहाँ पर आपको Adreno 640 वाला GPU दिखने को मिलेगा वहीं अगर मैं Samsung A51 की बात करता हूं तो यहाँ वहीं यार Exynos वाले processor चिपकाए जा रहा है Exynos 9611 जो की 10 nanometer की technology को पर base है वहाँ Mali G72 MP3 GPU दिखने को मिलेगा अब आप कहेंगे आर दुनों को कैसे compare कर तो Snapdragon का एक mid range वाला processor आता है Snapdragon 712 उसके लगबग आज पास ही यह processor perform करता है और Snapdragon 855 Plus जो अग्दम flagship level के phones के अंदर आता था आज से 6 मेने पहले अब 865 आ चुका है तो second best यह है तो processor के अंदर full marks tutorial में और Samsung को यहाँ पर थोड़ा सा मुझे लगता है कि अपने चीजों को review करना चाहिए कि आप क्यों Exynos को गिसे जा रहे है मतलब Snapdragon देने में क्या दिखकता है तो अपने processing को सही बनाओ या फिर Snapdragon 2 simple जैसा कि वो US या बागी countries में करता है और साथ ही Android 10 का support दोनों के अंदर देखने को मुझे है Samsung के अंदर 1 UI है और इसके अंदर एक अपना UI है तो उसमें भी कोई ज़्यादा difference है नहीं और Samsung वाला 1 UI परसली मुझे थोड़ा बेटर लगता है लगता है उसमें थोड़े कम है थोड़ा ज़्यादा optimized है और bugs इतने नहीं है अब बात करता है storage की क्योंकि ये काफी हद तक important factor होता आपकी apps किस तरीके से load होती है या फिर आपके phone के अंदर हलका सा जिट रहा जो lag देखने को मिलता है रेल में X3 के अंदर आपको कोई भी microSD card देखने को मिलेगा लेकिन Samsung के अंदर एक dedicated microSD card आपको देखने को मिलेगा slot देखने को मिलेगा जिससे आप memory को expand कर सकते हैं अब वहीं अगर मैं internal storage और RAM की बात करता हूँ तो यहाँ पे आपको रेल में X3 के अंदर 6GB 128GB का internal storage 8GB RAM और 128GB का internal storage और सबसे अच्छी बात UFS 3.0 है जो आपकी apps को जल्दी लोड करेगा वहीं अगर हम Samsung की बात करते हैं तो यहाँ पे आपको 4GB RAM और 64GB का internal storage 6GB RAM और 128GB का internal storage and 8GB RAM 128GB का internal storage and the worst part is आप एक premium series का phone मतलब Samsung की S-series की बात जो सबसे बड़ी premium series है Samsung की वो A-series याँ वहाँ पे आप UFS 2.0 दे रहे हो और वो भी at least आप 25,000 रुपे charge कर रहे हो तो यह थोड़ा सा Samsung को यहाँ पे सोचना चाहिए better हो सकता था यहाँ पे तो दोस्तों अगर आप चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को definitely subscribe करना पासम जोगाँ टाप वो भी प्रस करना वीडियो अगर पसंद आ रहा है तो वीडियो को like कर दो और जो वीडियो नहीं पसंद आ है कोई बात नहीं वीडियो को फोन लेता हूँ तो camera's तो definitely check करता हूँ तो यहाँ अगर मैं realme की बात करता हूँ तो यहाँ पे आपको 64 megapixel का main shooter f1.8 26 mm wide ही रहेगा और यहां sensor की size भी है वो है 1 upon 1.72 मतलब नीचे नमबर जितना छोटा होगा उतना बड़ा sensor का size होगा काफी अच्छा size है यह sensor का वहीं अगर secondary camera की बात करता हूँ 12 megapixel का f2.5 51 mm का telephoto zoom lens है यह Samsung के अंदर आपको zoom lens नहीं मिलेगा और इसका 3rd camera है 8 megapixel का f2.3 119 degree ultra wide angle shooter काफी size चीज है and 2 megapixel का एक macro lens f2.4 macro की शायद जरूप नहीं थी या फिर अगर दे दिया तो कोई बात नहीं और दोस्तों इसके लवा मैं video recording की बात करता हूँ तो 4K में shoot कर सकते है 60fps तक 1080p में 60fps और बाकी अगर मैं बात करता हूँ Samsung की यहां पर 48 megapixel का main shooter f2.0 26 mm wide और यहां sensor की size है 1 upon 2.0 तो यहां थोड़ा सा sensor की size चोटी है जैसे कि मैंने पहला बता है और night की जो performance है blue light की फो काफी हद तक आपको अच्छी रीकिंग को मिलेगी और इसका जो secondary camera है 12 megapixel f2.2 123 degree का ultra wide angle और साथ ही 5 megapixel का f2.4 वाला macro shooter और एक 5 megapixel f2.2 depth sensing camera मतलब 4 camera हमें पूरे करने थे हमने पूरे कर दिये वही या बस और वही अगर मैं video capabilities की बात करता हूं तो 4K 30 fps और 1080p के अंदर 120 fps जी हां दोसों यह slow motion वाली चीज़ के अंदर Samsung का थोड़ा सा upper hand है क्योंकि यहां पे slow motion के अंदर आपको ज़्यादा frames per second देखने को मलते हैं जिसका मतलब वह अगर आपको video को slow करना है या फिर slow mode videos shoot करना है त और एक और sensor है यहां पर 8MP का f2.2 105 degree का ultra wide angle shooter जैसे कि मैंने पहले बता है कि front के अंदर आपको दो-दो cameras पंचोल के अंदर देखने को मलें के realme के अंदर Samsung के अंदर आपको एक ही छेद है बीच के अंदर और हो रहेगा 32MP का f2.2 26 mm wide और sensor की size यहां Samsung बाजी मार जाएगा 1 by 2. 2.8 तो मतलब Samsung की यहां size बड़ी है realme की थोड़ी छोटी है और दूसरों यहां दोनी फोन के अंदर आपको 6 देखने को मलेगा dual band Wi-Fi साथ में आपको Bluetooth 5.0 का support देखने को मलेगा साथ ही Type-C दोनों के अंदर देर रखा है fingerprint sensor की बात करता हूं तो realme वाले के अंदर एक अंदर 4200 mAh की battery देखने को मलेगी और साथ में 30W की fast charging और brand का ऐसा दावा है कि एक घंटे गंदर आपके phone को पूरा चार्ज कर देगा और वहीं अगर मैं Samsung की बात करता हूं तो 4000 mAh की battery कोई बात नहीं यहां तक भी बंदा adjust कर लेगा लेकिन सिर्फ 15W की fast charging यार मतलब आज के 15,000 तक के phone के अंदर भी आपको 30W की fast charging अराम से दिखने को मलती है पता नहीं यह लेके कहां जाएंगे मतलब मैं personally करे बार सोचता हूं यह आपल और Samsung जैसे मतलब phones मतलब fast charging की technology की पास शायद है definitely है लेकिन उसको पता नहीं कौन से phone के लिए बचा के रखते है मतलब Realme और Vivo जैसे चोटे brands comparatively 50W, 55W, 15W तक की fast charging दे रहे हैं मतलब जो 30-32 मिनट के अंदर आपके 4000-5000 image की battery को पूरा चार्ज कर देता है यह बता नहीं कहां लेके जाएंगे सिर्फ 15W की fast charging जो आज से 2-3 साल पहले दी जाती थी brand की तरफ से वो दी है दूसरा इन सारी चीज़ों के बाद मैं ब बात करता हूं colors की तो यहां पर आपको रेल्मी के अंदर blue and white दो colors देखने को मलेंगे Samsung के अंदर black, white, blue और pink चार colors देखने को मलेंगे मतलब रंगी निया बिखेर दिये colors ज्यादा है Samsung के पास और अब बात करते हैं पैसे की और last में बात करते हैं my blend advice की दूसरा यार पैसे की Samsung से तो Samsung के अंदर भी आपको जो equivalent model है Realme का वो 25,000 तक आस-पास बढ़ता है starting में जब आया था तब आपको 22 या 23 तक भी मिला था offline stores में कई पर Amazon पे भी sales पे आया था अभी 25,200 के आस-पास इसकी reads चल रही है दोनों की links मैं आपको निचिश्मिन में दे दूँगा but अब बात करते हैं moment of the truth दोस्तों अगर आप किसी particular एक brand के favor में नहीं जा रहे हैं तो Realme के अंदर एक दिक्कत है वो IPS LCD पैनल नोने चिपकाया है बाकी इस phone के अंदर कोई दिक्कत नहीं हर चीज में Samsung से आ गया है हाँ selfie के मामले में और video graphic skills के अंदर थोड़ा सा पीछे हो सबता है Realme ल boycott Chinese या फिर Samsung को support करना चाहिए तो यार वो आपका personal decision है आप अगर Chinese को boycott करने चाहते हैं तो कर सकते हैं Samsung को ली सकते हैं और बाकि अगर आपको ये comparison पसंद आया तो वीडियो को like कर दीजिए चैनल को subscribe नहीं किया आपने तो वो भी कर दीजिए पास में जुबाएल लाइक है अाहिए झाल